complete their speech before time, now सक्ति सिंगो हिल मौदे, मौदे, that is his party time मैं प्रतिशोध की राजनीती का भोग बने हम पर हमारी दिक्कते महत्व की नहीं है महत्व है इस देश की जनता की दिक्कतों का इसलिए मेरे नेता और लाइक माइनेट पाल्टीज ने ताई किया कि हमारे पर चाहे कितनी भी दिक्कत आए, देश की जनता की दिक्कत की चर्चा हम हाउस में करेंगे और इसलिए हम यहाँ आए मैं यह भी कहना चाहता हूँ कि सच को परिशान करने या जेल में डालने से ना रावन का शासन सलामत रहा था, ना गंस का रहा था, ना अंग्रेज का रहा था, आपका कहां से रहेगा में महदे, मैं महँगाई पे एक, चंद लाइनों के साथ, अपनी बात सुरू करना चाहता हूँ मैं महँगाई पे, चंद लाइनों के साथ, चंद लाइनों के साथ, मेरी बात सुरू करना चाहता हूँ महंगाई पे हाई रे बाजपाई महंगाई तुन्हें कैसी आफ़त ढ़ाई हाई रे बाजपाई महंगाई तुन्हें कैसी आफ़त ढ़ाई देशवासियों के जीवन को बना दिया दुखदाई मैं महदे मैं किसी हवाबाजी में विश्वास नहीं करता हूँ ना फेंकूबाजी में विश्वास करता हूँ मैं आपको सोर्स बताऊंगा माननी महदई मिनिश्ट्री ओब कंजिूमर अफेर्स इनका एक डिपार्टमेंट है प्राइस मॉनिटरिंग प्राइज मॉनिटरिंग डिपार्टमेंट जो आपका मिनिस्ट्री आप कंजूमर्स डिपार्टमेंट का हिस्सा है उसके आकड़े आपको देना चाहता हूँ अभी पूर्व मंत्री रहे एक सदस्य जी बिना सोर्स बताए बात करते थे में सोर्स दिखाता हूँ महिंगाई का दर 2021 अप्रील में 4.23% था वही महिंगाई सिर्फ एक साल में अप्रील 22 अल्मोस्ट डबल हो गया 7.79% ये हालत है इस देश की इसी मिनिस्ट्री आप कंजूमर अफेर्स के मॉनिटरिंग डिविजन ने अपने आकड़ों में कहा है कि राइस हमारे वक्त में 1st May 2014 26 रुपिया 17 पैसे प्राइस थी वो 14 फर्स पैसे को और 22 फर्स पैसे को 35 रुपिया 85 पैसा 37% बढ़ा दिया आपने ये हूँ 20 रुपिया 5 पैसा था आपने 28.01 पैसे कर दिया माने 37 पैसे बढ़ा दिया आप ये सारी चीजों पे आपने बड़ा लंबा लिस्ट है मैं इसी इसी आदार पे जाके आप देखेंगे तो पता चलेगा मोदी जी कुछ कुछ वर्ड कोईन करने में बहुत हुश्यार है उन्होंने कुईन किया टॉप टॉमेटा ओनियन और पॉटेटो टॉप और ये आम आदमी के लिए आम नागरी के लिए टॉप जरूरी होता है उसकी प्राइजिस टॉप पे चड़ा दिया आपने ये हकीकत है कहते थे 2014 में बहुत हुई महिंगाई की मार अब लोग कहते हैं बसकर मोदी सरकार मैं आपको ये कहता हूँ आपके जरीय मोदे वित मंत्री जी मैं उसकी बहुत इज़त करता हूँ बहुत शालीन है और मैं जिस युनिवरसिटी की बहुत इज़त करता हूँ जवारलाल नहरू उनिवर्सिटी जहांसे बहुत अच्छे चे लोग निकले उस जेनियू की वो पासाउट है वहीं से उन्होंने शिक्षा ली है जिनको कुछ लोग शासक पक्ष के जुड़े हुए कहते हैं देश द्रहिवों का अड़ा, गुंडों का अड़ा मैं उस जेनियू का बहुत समर्थित हूँ मैं वित मंत्री जी से गुजारिश करता हूँ कि आप आप तो सम्वेधन शिल है आप जड़ा गुजरात के उस अख़बार को चार दिन पहले के उठा के देख लेना एक एजुकेटेट बंदा सुसाइट करता है और एक सुसाइट नोट में लिखता है कि मैं मर रहा हूँ मैं पड़ा लिखा मुझे रोजगार नहीं मिला मजदूरी करता हूँ पर महंगाई इतनी है कि मैं मेरे घर परिवार का पोशन नहीं कर सकता हूँ मैं आतम हत्या कर रहा हूँ मैं दूसरी बात आपसे करता हूँ उस बोटार डिस्ट्रिक के रोजीद विलेज में महदे एक कांड होता है महात्मा गांदी जी की भूमी जहां नशा बंदी है शराब बंदी है वहाँ शराब बिक नहीं सकती है वहाँ पे जहरीली शराब आती है 75 लोग जान गवाँ देते हैं मैं विशे इसी के जुडाय में कहता हूँ और उसी वक्त पे कुछ बच गए उनकी आँखे गई गिड्नी गई वो कहता है इंटर्यू में कि मैं मजदूर हूँ मैं शराब नहीं पीता था महंगाई इतनी है महंगाई इतनी है कि मैं डबल शिफ्ट में काम करके डबल मजदूरी करता था इतनी तन्तोड मेहनत करता था कि रात को सोने के लिए मैं थोड़ी सी शराब लाके पीता था और जिसमें जहरीली शराब आई मैं आपके जरिये वित मंत्री जी से कारिश करूँगा कि प्रदान मंत्री जी तो अबे गए वो वहार उजीद नहीं गए थे उन गरीब के आशू पहुचने नहीं गए वित मंत्री जी आप पधारो मैं आपके साथ चलूँगा हम दोनों जाएं और उसके घर के लोगों के आशू देखके फिर आप स्विकार करना कि महंगाई है कि नहीं और हम दोनों जाएं और वो परिवार कहे कि महंगाई नहीं है मैं आपसे और इस हाउस से भी माफी मांगूगा कि मैंने जो बाशन दिया था वो मैं विड्रो करता हूँ और माफी बीची ही पर आज का दोर ऐसा नहीं है इसलिए मैं इसलिए मैं मेरी बात नहीं मैंने जब आज के प्रधान मंतरी जी के आप बहुत मानते हो बहुत सुनते हो नरेंद्र भई ने कह दिया पगवान ने कह दिया इसलिए मैं कहता हूँ कि जब वो वहां के गुजरात के मुख्यमंत्री थी मैं विरोधी दल का नेता थू उस वक्की वीडियो मैंने निकाली है मेरे सोसिल मीडिया पे लगाई है और आप चाहोगे तो सीधी आपको दे दूँगा उसमें मोदी जी ने कहा था महंगाई को देखके मुझे कहना पढ़ रहा है दूब मरो दूब मरो दिल्ली वालो दूब मरो महंगाई को देखके मुझे कहना पढ़ता है भायो बैना कि ये महंगाई को रोक नहीं सकते वो सरकार किस काम की ये कहने वाले आज नरेंद्र भाई मोदी जी का वीडियो सोशिल मीडिया पे है महिंगाई से परेशान लोग महिंगाई के परेशान लोग उमीद करके बैठे थे कि पार्लामेंट शुरू हो रही है हमें कुछ रिलीफ मिलेगी हमें कुछ राहत मिलेगी राहत नहीं दी आपने GST का और मार मार दिया relief देने की बज़ाए GST और बढ़ा दिया और किन चीजों पर बढ़ाया आपने जो सामान्य नागरी खाता है आम नागरी कॉर्ड, लसी, बटर मिल्क, पनी, राइ, स्वेट, मुरी, जेगरी, नेचरल हनी एक हजार से नीचे वाले कमरे में कौन रुपता है? एक गरीब रुपता है उस होटेल का एक हजार के कमरे के उपर भी आपने GST पाच प्रतिशत डाल दिया अरे यहाँ तक कि आपने समशान को भी नहीं जोड़ा समशान के उपर भी आपने GST डाल दिया इससे ज़्यादा और क्या हो सकता है? मौदय मैं यह कहना चाहता हूँ अभी माननी सदस्य प्रकास जावडेकर जी कहते थे कि आप ओल बॉंड लाए मैं आपको कहना चाहता हूँ आप आखड़े देखिए पेट्रोलियम एनालिसी सेल के आकड़े देख लीजिए आपने 27 लाख करोर रुपिये वसूल किये और बॉंड में कितने भरे है आपने? सिर्फ 98,000 करोर और 27 लाख करोर रुपिया आपने टेक्स कलेक्ट किया कि इस नाम से आप बॉंड की दुहाई दे रहे हो मैं महदे जावडेकर साहब माननी सदश्य स्री कह रहे थे कि इंटरनेशनल मार्केट मैं याद दिलाना चाहता हूँ कि इंटरनेशनल मार्केट रसोई गेस LPG जिसे टाई करता है साओधी अराम को हमारे वक्त में 2013-14 में इस साओधी अराम को के मुताबित 885.2 US डॉलर पर मैट्रिक टन LPG का प्राइस था और उस वक्त हम देते थे बोटल 400 से 415 में आपके वक्त में मार्च 2022 में 769 US डॉलर पर मैट्रिक टन LPG माने सस्ता हो गया और आपने 400 से 1100 रुपया गैस का सिलिंडर कर दिया महदय मैं पूछना चाहता हूँ जब 400 रुपया गैस का सिलिंडर था तब एक मंत्री विरांगना हो जाती थी और गैस के सिलिंडर पर चड़ बैठती थी लोग पुछते हैं वो मंत्री जी कहां है आए तो सही अब तो 1100 हो गया आए गैस का सिलिंडर आए तो सही हो मैं महदय ये कहना चाहता हूँ कि हमारी सरकार जब थी उसके आखरी तिन साल का एवरेज जावडेकर जी आप देखिए उस तीन साल का एवरेज कच्चा करूड था 108.46 यूएस डॉलर पर बैरल और हम कितने में देते थे कभी 100 रुपया नहीं पहुँच ने दिया और आपकी सरकार का लास्ट तीन साल का एवरेज देखो कच्चा करूड हुआ 60.6 यूएस डॉलर पर बैरल माने आधा हो गया पर आपने सौ के पार कर दिया आप ये एक सेकंड दे दिया आधा मिन आधा मिन आधा मिन आधा मिन आपसे यही कहता हूँ कि पदान मंत्री जी गुजरात के मुख्य मंत्री थे और जब मनमौन सी जी ने कहा कि आप स्टेट वाले थोड़ा वैट कम कीजिए तो मोदी जी ने क्या कहा था भाईो बैना ये दिल्ली वाले पाप करते हैं और राज्यों को कहते हैं कि तुम दो जालो हम कहां से दोएंगे कम करना है तो तुम तुम्हारा एक्साइज करो करो तुम्हारे पाप से पेट्रोल डिजल बढ़ता है हम वैट कम नहीं करेंगे ये मोदी जी ने खुद कहा था वीडियो है मेरे पास मेरे खिलाफ प्रिविलेज करना मैं वीडियो दिखा दूँ का कि एक पैसा कम नहीं किया था बैट का आज आप महराज की दुआई देते हो एक आखरी बात करके खतम करता हूँ जब प्रदान मंत्री जी मनमौन सी जी थे महिंगाई के लिए डॉलर की किम्मत और रुपिये को साथ गिनते हुए मोदी जी ने कहा था कि प्रदान मंत्री जी की उम्र के साथ ये रुपिया कॉम्पिटेशन कर रहा है अरे वो तो प्रदान मंत्री जी अच्छे थे कि उन्हों ने अपनी उम्र से आगे कभी नहीं जाने दिया मोदी जी की दो बर्थ डेट है और दोनों बर्थ डेट की उम्र से आगी आज रूपिय की किम्वत चली गई है यह हकीकत है वो कहते थे रूपिया गिरता है तो समझ लो प्रदान मंद्री गिर रहे है उसकी इज़त गिर रही है वो कहते थे रूपिया गिरता है तो समझ लो डेली की सरकार की इज़त गिर रही है मैं आज कहता हूँ कि आपने तो रेकॉर्ड ब्रेक कर दिया जाओ तो सही कि कौन गिर रहा है आज के देश में वो दिखाई तो सही इनी लबजों के साथ आप इजाज़त दे तो दो लाइने जो सिर्फ मैंने दी है ये इसके उपर महंगाई के उपर आप अगर दो मिनिट दे दे तो मैं दो लाइ थोड़ी सी देशवासी पे करो महरबानी सारा देश तुम से परेशान कुछ तो पुरुपा करो सरकार आई है जब से भाजबाई कठीन हो गई है देश की जिंदगानी स्वाद गया जीवन से बेस्वाद हो गई है देशवासी की जवानी स्री डेरिक अब्राएन